नमस्कार दोस्तोक अपसे आ आपका नैन्सरी च्लासेस तो आज मैं नैंसरी आप सभी के ले लेकर आए हूं कम्पीटर की रटलो सीरी ईस कम्पीटर की रटलो 是 Halo सीरीज में आपको मिनेंगे अपनी परक्ष्यास सब माあのुप महत्पूर्ण परिशन जो कि आपके एक्जाम के पॉइंट अभी से बहुत ही ज्यादा महत्पूर्ण है तो आए देखते हैं आज की कॉश्चन्स को आज का पहला कॉश्चन है कि बिट का पिस्तरत रूप क्या है वाइनरी ट्री वाइनरी डिजिट वाइनरी टर्म या फिर टास्क तो आपके बिट जो होती है यह बिट आपके कम्पीटर पर डेटा या इन्फोर्मेशन की सबसे चोटी एकाई होती है मैंने क्या कहा मैंने कहा कि कम्पीटर पर डेटा या इन्फोर्मेशन की सबसे चोटी डिजिट जो होती है वो हमारी बिट होती है वेरी वेरी इ आपका एक बाइट बनता है क्या बनता है एक बाइट बनता है आपके बिट को स्मॉल वी से वहीं आपके बाइट को कैपिटल बी से आपका डिनोट किया जाता है तो याद रखना है यह वाला आपका कई बार एक्जाम में पूछा जाता है कि एक बाइट में कितने बिट सामि होते हैं very very important bit का जो पूरा नाम है वो होता है आपका binary digit क्या होता है binary digit होता है bit जो है आपकी computer की भासा में 0 और 1 होती है ठीक है 0 और 1 जो है इनको bits कहा जाता है चलते हैं next question की ओर question है आपका की VLE का विस्तृत रूफ है very very important VLE का विस्तृत रूफ आपको बताना है value learning environment virtual load environment या फिर virtual learning environment या फिर आपका value loaded environment अब आपको बताना है कि VLE का पूरा नाम क्या होता है तो वियाली का पूरा नाम होता है आपका virtual learning environment very very important question आया हुआ question है याद रखना है चलते है next question की ओर question है कि ICT का उद्देश है ICT यह जो ICT है इसका उद्देश आपको बताना है smart school की स्थापना करना सिक्षकों की छमता बढ़ाना एक बाद दो दोनों इन में से कोई नहीं आई जानते हैं ICT के बारे में पहले तो ICT का पूरा नाम जान लेते हैं कि ICT जो है इसका पूरा नाम क्या है तो ICT का पूरा नाम है information कि एंड कम्यूनिकेशन कि इन्फोर्मेशन और कम्यूनिकेशन टेक्नोलोजी ठीक है ठीक तो यह आपके ICT का पूरा नाम है information and communication technology यह आपके 2004 में ICT जो है आपके मादमिक स्थर के जो आपके मादमिक स्थर के स्कूल है इन पर लागू की गई थी इनका उद्देश बहुत important है ICT का तो ICT के उद्देश जो है आपके जो वर्तमान में जो आपकी demand है उनको लेकर है तो वर्तमान में आजकल की demand क्या है आजकल की demand है की computer स्प्षा प्रदान करने के लिए राजसकार और संग राज चित्र प्रशासकों के साथ भागीधारी करना यह आपके पहले उद्देश रहें भागीधारी करना किस के स्कूलों के स्थापना करना आपका मेन विदेश होता है आपके ुद्धेश ओधेस यानि कि विस्यवस्तु का मतलब क्या होता है आपका अलेट्रोनिक विस्यवस्तु जो है आपका विकास करना ढूसाओ बिशा करना थीख दो चैनि यह ली सिखतो का इस binary आपके ICT का है and last इंका उद्देश है सभी सिक्षकों की चमता बढ़ाना यानि कि सिक्षक जो होते हैं आपके सिक्षक की चमता बढ़ाना इनका उद्देश होता है ICT का तो यहां पर आप देख सकते हैं कि ICT के चार उद्देश है कौन-कौन से computer सिक्षा परदान करने के तो आप यहां देख सकते हैं कि IGT के यह दोनों ही उद्देश हैं इसलिए option third एकदम correct होगा चलते हैं next question के और very very important question के spam क्या है यह पर नहीं होता है ठीक है spam क्या है protocol वंचित उद्देश आवँचित शंदेश या फिर आपकी उपरोप्त सभी spam आपका एक तरीके का आवँचि जैसे ही आप अपना email खोड़ेंगे तो आपको email में कई सारे ऐसे email मिलेंगे जो आप आपकी इक्षा नहीं पिर भी आपके फून में बिना बुलाए कभी भी आ जाते हैं तो ऐसे mail को spam कहा जाता है जैसे आप देखेंगे कि यह बाले email जो होते है spam email ये आपके advertisement से भरे होते हैं कई बार आप देखना की मिंत्रा वेगरा का या फिर किसी भी company वगरा का आपको email मिलेगा जिनको आपने कभी mail नहीं किया है लेकिन वो आपको mail कर रहे हैं आपकी इक्षा नहीं है फिर भी वो आपको mail कर रहे हैं तो ऐसे email को हम spam email कहते हैं ये basically कि आपके advertisement वाले email होते हैं क्या होते है आवनचिनी संदेश होते हैं यदि आप से question किया जाए कि आपके फॉन में आने वाले बिना बुलाय बाराती कौन से हैं तो वो spam email ही होते है ठीक है याद रखना है चलते है next question के और question है आपसे क्यों से कौन सी primary Gregory है infrastruktur कुर्ण या फिर रोम तो आपको बता दें कि आपकी मेमोरी दो तरीके की होती है आए जानते हैं कौन-कौन से होती है मेमोरी आपकी दो तरीके की होते हैं पहली होती है आपकी प्राइमरी जिसे आप कहते हैं प्राथमिक मेमोरी ठीक है दूसरी होती है आपकी दुत्यक मेमोरी जिसे आप कहेंगे secondary memory ठीक है तो प्राथमिक मेमोरी जो होती है प्राथमिक मेमोरी के आपके example कौन-कौन से होते हैं ये भी जानेंगे लेकिन पहले ये तो जान लें कि प्राथमिक memory क्या होती है तो ऐसी memory जिसमें आपका data या program वह वाला इस्टोड किया जाता है जिसपर आपका CPU WORK कर रहा होता है ब ghee enact unser सुनीए मैंने क्या कहा मैंने कहा कि प्राइमरी मेंयमोरी में ऐसा data रखा जाता है या ऐसे program रखाने रखे जाते हैं धस् utilizz देटापर प्रोसेस कर रहा होता है ठीक है कईवार exam में ऐसे ही पूंचा जाता है आपसे कि आपकी उस memory का ना मताइए जिसमें आपका computer जिस data पर process कर रहा होता है उस data को रखा जाता है तो प्रात्मिक memory है आपके दुत्यक memory में permanent data को रखा जाता है किस data को permanent data को रखा जाता है प्रात्मिक मेमोरी के आपके एक्जाम्पल होते हैं आपके रेम क्या होते हैं रेम होते हैं रों होते हैं और आपकी कैश मेमोरी होते हैं यह तीनों आपके नीघारे मेमोरी के बराइं रहाएं रहा है जो अ लोगिसा तो यह चीजिश आपको याद रगनी है प्राइमरी मेमोरी तो दुत्यक मेमोरी के बारे में RAM का पूरा नाम होता है आपका random access memory and ROM का पूरा नाम होता है आपका read only memory वहीं cache memory का नाम cache memory है जो कि आपकी सबसे fastest memory कही जाती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि floppy disk का hard disk की यह आपकी secondary memory यह दुत्यक memory के example है आपका ROM जो है आपका primary memory का example होता है इसलिए आपका fourth option एकदम correct होगा और आपका CD room आपके दुत्यक memory का example होता है primary memory का example लहीं होता है चलते हैं next question की और question है आपसे की computer का दिमाग होता है अभी तक तो आप लोग ने पढ़ा होगा मनिश्य का मस्तिस्क के की बारे में आप यहां पर देखेंगे computer का मस्तिस्क क्या होता है CPU monitor keyword या mouse तो computer का जो मस्तिस्क है या जो दिमाग है वो आपके CPU को कहा जाता है CPU का पूरा नाम होता है आपके CPU का पूरा नाम क्या होता है central processing unit आखिर क्यों कहा जाता है computer का दिमाग CPU को क्योंकि आपकी सारी की सारी process करने का काम किसका होता है आपके CPU का होता है, जैसे मैं आपको समझाते हूँ, आपने कोई भी यहाँ पर डेटा दिया, डेटा का मतला है यहाँ पर आपने input दिया computer को, computer में जाने के बाद आपका process करने का काम CPU करेगा, यह आपके CPU भाई साब है, यह सारी की सारी process करेंगे, जो भी आपको जो भी काम कर करेंगे, CPU भाई साब करने के बाद आपको जो output है वो आपके monitor पर दिख जाएगा, तो कार जो है आपका कौन करता है, कार करने का काम आपके CPU का होता है, सभी के सभी कार आपकी सभी process आपके CPU द्वारा हैंडल की जाती है, CPU ही सारा कार करता है, आपका monitor जो आपका TV के जैसे आपको दिखता है, यह सरिफ हो सरिफ आपके output को display करता है, क्या करता है, आपके output को display करने का काम आपके CPU भाई साब का होता है, monitor और CPU दोना ही hardware devices होती है, hardware devices ऐसी होती है, computer की hardware devices उन devices को कहा जाता है, जिनको हम touch कर सकते हैं, जिनको हम feel कर सकते हैं, जैसे आप monitor को feel कर सकते हैं, touch कर सकते हैं CPU को कर सकते हैं monitor को keyboard को कर सकते हैं माउस को कर सकते हैं लेकिन आप किसी software को touch नहीं कर सकते हैं आपके phone में या computer में जो भी software क्या उसको touch कर सकते हैं कभी नहीं कर सकते हैं ठीक है तो याद रखना है hardware होते हैं जिनको आप touch कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर आपने दिखा कि computer का दिमाग कौन होता है CP होता है चलते हैं next question क्यों question है आपका कि वेबसाइट होते हैं उनका main page कहलाता है very very important question आया हुआ question है website का main page आपको पताना है home page या मुख्य प्रस्ट दुद्ती page अन्य page इन मैं से कोई नहीं पहले तो website जान लेता है कि website होती क्या तो ब्रायौजर के थरू करते है Box रियृज करते हैं browser की ठूरू करते है यह जो website होती है जैसे मानके चलिए आपने सर्च किया www.sarkaryresult.com मैं आप लिख देती हूं www.sarkaryresult.com यही होता है ना यह commercial website है तो आप देख सकते हैं कि www.sarkaryresult.com खोला तो आपको एक page दिख गया होगा तो जो page पहले खोला है सबसे पहले जो page खोला है वो आपका home page गहलाता है क्या कहलाता है home page गहलाता है जिसे आप मुख्य प्रस्ट कहते हैं फिर यहां पर कई सारी लिंक दी हो रही होती है कि आपका latest में result कौन सा आया है यहां पर देख सकते हैं तो आप जैसे यहां पर आपकी जो भी नया form आया होगा जैसे आपका जो सबसे पहले website का page जो खुलता है वो आपका क्या कहलाता है वो आपका home page कहलाता है जैसे मैं आपका एक और अग्जांपल देते हूं जैसे आप इसा फांडिशन बगरा की website को लेंगे तो आपको जो पहला page देखेगा वो उनका home page कहलाएगा अयोब यहां पर आप समझ ग परबड़ है यानि कि फिस्कल स्ट्रक्चर है हो आपका hardware कहलाता है यानि कि physical बनावट क्या कहलाती hardware कहलाती है hardware हो पार्ट्स होते हैं computer की जिनने आप फील कर सकते हैं कर सकते हैं जैसे आपके कीवोर्ड हुए कीवोर्ड हुआ कीवोर्ड के अलाबा आपका माउस हुआ माउस के अलाबा आपका मॉनिटर हुआ मानिटर मानिटर के अलाबा आपका CPU हुआ UPS वगरा हुआ यह सभी के सभी आपके hardware parts है ठीक है चलते हैं next question की और question है आपसे की email से जुड़ी file जो email प्राप्त करने वाले को भेजी जाती है उसे कहते हैं spam email, email attachment, send email या इन में से कोई नहीं तो question को ध्यान से पढ़िए important question है email से जुड़ी file जो email प्राप्त करने वाले को भेजी जाती है उसे क्या कहते हैं तो ऐसी email को कहते है email attachment क्या कहा जाता है email attachment कहा जाता है ठीक है आइए चलते हैं next question की और question है आपसे की एक digital computer में data किस रूप में सनक्षित किया जाता है very very important आपका जो डिजिटल computer है computer बिसिकले डिजिटल ही होगा न तो डिजिटल एक होता है यानि कि आपकी data अपका देटा 0 और 1 के फॉर्म में होता है जो भी information हमने दी हमने अपनी भासा में दी लेकिन computer में उस information को सबसे पहले binary भासा में change करेगा यानि कि 0 और 1 की परिवार्म में आपका जो है change करेगा उसके बाद भू अपना process करता है यानि कि CPU process करता है सबसे पहले आपका 0 और 1 की data में form में आपके data को रखा जाता है तो computer कौन सी बासा समझता है binary form बाली computer आपका जो है data को binary form में selection करता है binary form का मतलब है 0 और 1 की form में ठीक है चलते हैं next question की और question है आप से की sttp का पूरा नाम है very very important question sttp का पूरा नाम क्या है hypertext transfer protocol आपके sttp यानि कि इस तरीके से sttp होता है जैसे आपको भी website का नाम लिखते है तो sttp का पूरा नाम क्या होता है मैंने कहा कि बैब पर आपके data transfer करने का कार आपके sttp करते है sttp का पूरा नाम होता है hypertext transfer protocol very very important याद रखना है आईए चलते है next question क्यों question है आपसे कि ATM की अविश्कारक का नाम क्या है आपके options है चार्ल्स वेवेज टिम वर्नर्स ली जैक किलवी या आपके जौन सैफ़र्ड वार्नेस आपको बताना है कि ATM की अविश्कारक का नाम क्या है तो पहले तो ATM का पूरा नाम जान लेते हैं कि ATM का पूरा नाम क्या है ATM पूरा नाम होता है आपका automater tailor machine क्या होता है Auto टेलर मसीन यह जो है आपके नाम होते है ATM के ATM के जो अविसकाराख हैं का नाम है जोन सैफ़र्ड बार्डनेस प्रशार्डन थीक़ है चलते हैं next question कि और आपकरणों के बीच wireless संचार आपसे पूछा जा रहा है कि Bluetooth पुरद्योगी की आप अपने फोन में या फिर कोई भी आपके पास गैजट होगा तो आजकल तो Bluetooth के माद्यम से आप अपनी ब्लूटूस सिस्टम ठीक है चलते हैं नेक्स कोश्चन के और वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोश्चन कोश्चन है आपसे कंपीटर के प्रोसेसर की गती को निम्लिखित मैं से किस में मापा जाता है आपके ऑप्शन से बीपीएस वर्ड बिट्स क्या फिर एमाई पीएस कोशन प्रोसेसर की गती इह आया हुआ कोश्चन और आपकी इंपोरेंट कोश्चन भी है चलते हैं next question की ओर question है आपसे के CPU में control, memory और कौन सी unit होती है microprocessor, input, output, arithmetic, logic unit आपका जो CPU होता है CPU भाई साब में आपकी 3 unit होती है कौन कौन सी unit होती है एक होती है आपकी control unit दूसरी होती है आपकी memory unit और आपकी third होती है आपकी arithmetic logic unit जन्हें ALU कहते हैं यह जो control unit होती है यह control आपकी करती है आपके प्रोग्राम बगेरा को memory unit आपके data को store करती है भही ALU यानि के arithmetic logic unit जो होती है आपके arithmetic आपके जो गड़ती गड़ना है जो आपके गड़स से सम्बंदे जितनी भी गड़ना है यह आपके ALU में perform की जाती है यह आप computer में 2 plus 2 करते हैं तो यह ALU का काम होता है इन 2 plus 2 को 4 बनाना इनको जोडने का काम कौन करता है आपके ALU करते हैं तो ALU में आपकी गड़स से सम्बंदे सभी गड़ना है जो है आपके perform की जाती है तो आपके जो CPU हैं इनमें 3 unit होती है control unit, memory unit, arithmetic logic unit very very important question याद रखना है option fourth एकदम correct होगा and next question है आपका की .com क्या निरूपित करता है सरकारी छेत्र, संचार छेत्र, सिक्षा चेत्र या फिर वारिज्य छेत्र बताना है की .com क्या निरूपित करता है तो आपका जो .com है यह basically आपके संचार छेत्र को निरूपित करता है सरकारी छेत्र की जो website होती है इनमें .in आता है क्या आता है .in आता है कभी आप देखना की जो आपके government वाली website होती है इनमें basically last में .in आता है जैसे मैं आपको बता दूँ आपकी एक website है updl.in तो आपकी यह जो है एक सरकारी website है कौन सी ? updl.gov.in यहां पर आप देखेंगे .in जो है आपका एक government website को denote करता है और आपकी संचार छेत्र की website होगी वो .com आपका लास्ट में होगा सिक्षा छेत्र की website होती है उन मैं last might.edu आता है यह सभी चीज़ें आपको याद रखना है सिक्षा छेत्र की website में क्या आता है last might.edu आता है वहीं वारट जे छेत्र की website में आपको क्या देखने को मिलेगा .com देखने को मिलेगा आई चलते हैं next question क्यों question बहुत important है question है आप से कि Google ने किस web browser को विक्सित किया था बताना है आपको कि Google ने किस web browser को विक्सित किया था internet, explorer, firefox, mozilla, safari या फिर chrome पहले तो web browser के बारे में जालने थे web browser होती क्या है तो web pages को देखने के लिए हम लोग web browser का use करते है और आपके इंटरनेट, explorer, safari ये सभी आप पुराने हो चुके है यूजी ब्राउजर ये भी आपका एक browser था बहुत पुराना हो चुका है लेकिन अब फिलाल में जो Google का जो browser है Chrome इसका सबसे दादा यूज हम लोग करते हैं and next question है आपका की assemblar का कार्य है important question है assembler का कार्य आप से OFFанти आपसे ऑप्स 와 कि basic भाएसा की यंत्र भाएसा में परिवर्तित करना पहले तो मैं आपको एक चीज़ बता दूप यंत्रवासा यहां पर मतलब है machine language का मतलब होता है यहां पर जो आपकी machine मसीन समझ सके, मसीन याँ पर कौन सी है, मसीन है आपकी कम्पीटर, तो अासेम्ब्ली वहास को उच इस तरीए वासा में परिवर्ट्टित करना, देखे उच इस तरीवासा है, यह सब आपकी आ तीह हां आते है, था assembler का कारे होता है आपका assembly भासा को यंत्र भासा में परिवर्थित करना आपकी assembler का कारे होता है option third एकदम correct होगा चलते है next question के गूर question है आप से की computer virus क्या होता है एक फफूदी एक bacteria software program या इन में सो कोई नहीं क्या computer में जब आ जाता है तो बहुत problem create करता है आपकी कई सारी फाइल जो है करप्ट हो जाती है यह आपकी computer virus जो है कभी-कभी बहुत ज्यादा problem create कर देते हैं इन फिलाल में यह बहुत ज्यादा चर्चित वाइरस रहा है जो कि आपके इस्राइल से था आप comment works में उसका नाम बताना है यदि आपको पता हो नहीं पता होगा तो मैं जरूर comment works में बताऊंगे ठीक है इस्राइल का वाइरस था ठीक है computer वाइरस में आपके कुछ-कुछ वाइरस के परता यह पार में आपको बता देती हूं एक वाइरस जो आपका बहुत ही खतंड़क है तोड़ा सा यह बाकी में वाइरस इसको आप लोग हसी में मत लेना एक वाइरस का नाम है आपके यह आपका इक वाइरस है computer virus एक नाम थोड़े आपके computer वाइरस हैं जैसे एक Michelangelo भी है यह आपके computer वाइरस होते हैं ठीक है यह करते क्या है आपके computer की files में जो है करेप्ट करते हैं ठीक next question है आपका कि पर्थम web browser है very very important question first web browser कौन सा था internet explorer net escape firefox यह फिर वर्लड वाइब तो आपका first जो वेब ब्राउजर था वह आपका World Wide Web था क्या था World Wide Web आपका first browser था ठीक है अब यह भी जान लेते हैं कि पर्थम web browser आपका किस ने विक्सित किया था एंड कभ विक्सित किया गया था ठीक है देखते हैं आपका जो first web browser जिसका नाम है World Wide Web यह आपके 1990 में आपका जो है डेवलब किया गया था किसके द्वारा सर तिम वर्नर्स ली के द्वारा तिम वर्नर्स ली कभी-कभी इनको ली सहाब भी बुला जाता है तो याद रखना है कि तिम वर्नर्स ली ने 1290 में फॉस्स वेलब किया था' क्या करता है दिसको क्पिर करने का का मंद यी वेलब दैर होता है उन वेज्ऺिस क्रेंगे और lan तो कही डिस्पले करेंगा न तो आपको ये जो विप्राउजर के थ्रों है और भूर्ण पूंचा अनुपंच्छान नाव नरमत्यान चॉप्ड से तो ऑन चुछ तो है आपका सपर क्या है एक उपर flight कंपिटर है आपका क्या है इस स्पाई गया कि कि और आ पको कुछ सब्रकम्पीटर के नाम में बताऊंगी लेकिन उससे पहले आपको यह जैनना होगा Central Atomic Research Center, इसान ए यह अपके बार्क की फुलपर्म होता है, बार्क देखने की मिलते हैं, ज़ो में आपके। और कदेखने की मिलते हैं, नबंब सीरीज जो है आपके वार्क के द्वारा विक्षित की गई, एक सुपर कम्पीटर सीरीज है ठीक है आपको यहां पर यह भी जानना होगा कि वर्तमान में आपका सुपर कम्पीटर कौन सा है वर्तमान में सबसे फास्टेस जो सुपर कम्पीटर है आपका मैं विश्व किस तर की बात कर रही हूं इंडिया किस तर की बात नहीं कर रही हू तो विश्म में वर्तमान में सबसे फास्ट जो सुपरकंपुटर है वह आपका Fugaku क्या है? Fugaku ठीक है यह किस का है? यह जपान के द्वारा आपका बिक्सित किया गया हाल फिलाल में आपका चायना दावा कर रहा है कि Fugaku से भी अचछा सुपरकंपुटर जो सबसे ज्यादा fast work करेगा वो डैबलब करने जा रहा है लेकिन अभी बर्तमाने आपके जपान द्वारा बिक्सित किया गए पुगाकों ही आपका सबसे Hat ja confirming आपके अन्यर कंपीटरों के नापको पाता हूना चाहिए वैरी इंपटें आपके अन्य-सुपर कंपीटर हैं आपके परम सिद्धी प्रत्यूस लॉए नापकी जिए से आधि allons एकि लिए आप मिहिर के लाबा होते हैं आपके आदित्य आदित्य शहस्रत सोच रहे हूंगे आप लोग यह सब नाम तो हम लोगों के होते हैं लेकिन यहीं सब नाम आपके जो हैं कि सुपरकंप्पूटर के रखे जाते हैं ठीक है यह बेसिकलिए आपके सीडेक द्वारा निर्मित किये महर आद्यत्य शहस्रत चाहां पड़ी सोपर खाशन में यहीं पूछ जाना है कि निमलकित मैं से समय साूपर केमप्प्पूटर आपको कि आपका स सॉपर्स किया है तो आपको देदिया जाएगा एक आपका वैक्टीरिया है एक वायर से कम्पीटर का यरध एक सुपर कंप या फिर आपकी इक मेमोरी का नाम है तो याद रखना है कि सहसरत एक प्रकार का हमारा सुपरकम्पुटर है वेरी वेरी इंपोर्टेंट इन सभी सुपरकम्पुटर के नाम याद रखने है ठीक है चलते हैं next question की और question है आप से कि भारत में विक्सित परम सुपरकम्पुटर क विकास किस संस्था ने किया वेरी वेरी इंपोर्टेंट जो परम सीरीज आपके भारत में चलते हैं परम सीरीज के जो सुपरकम्पुटर आपकी भारत में चलते हैं उनका विकास किस ने किया है इस रो नासा सीडेक पुड़े या फिर आईटी डेली तो परम सुपरकम्प computer जो हैं आपकी cdek पूरिए द्वारा विक्सित किये जाते हैं cdek पूरई का full-form है आपकी पूरी जो है इनकी इन पूरिए में है आपका cdek तो आपकी cdek का full form जो है याद रखना है important बनता है cdek का full form होता है आपका center for development of advanced computing क्या होता है center for development तो आपके सीडेक का पूरा नाम है Center for Development of Advanced Computing ठीक है यहां पर मैं लिख दीती हूं मैं एक बार लिखी थी लेकिन वो धोके से मेरे से हट गया Development of Advanced Computing ठीक है तो यह जो है आपकी सीडेक का पूरा नाम है कई बार एक्जाम में पूछा जाता है कि सीडेक कहा है थे तो पुरे महारास्त में आपके सीडेक देखने को मिलता है आपके सीडेक द्वारा बिक्सित जो है पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था वेरी वेरी इंप परम 8000 यदि आपसे एक्जाम में पूछा जाए कि परम नाम के यानि कि परम सीडेक द्वारा बिक्सित किये जाते हैं तो सीडेक द्वारा बिक्सित किये जाते हैं वहीं सीडेक द्वारा बिक्सित जो पहला सुपर कंप्यूटर था उसका नाम था परम 8000 इसका निर्माण आपका 1991 में किया गया था सीडेक के दवारा, आपकी सीडेक में आपके जो पर्थम जो सुपरकम्पुटर पर्म 8000 था, इनके निरिमाल का जो स्रेय है, वो इनके जो वहां उस टाइम के जो न देर सकते, उनका नाम था दक्टर विजै भासकर, क्या नाम था दक्टर विजै भ इसका स्रेय जाता है आपके जो है स्परकम्पीटर निर्माल का स्रें इनको बर्ड के तोर पर अगर देख जाए तो बाज। तोर पर आपकी स्वuggling क्यूल स्ट-प्रिसर्च कपनी द्वारा बनाये जाते हैं कि इसको C мор क्रेंगो ठीक है याद रखना है आपको C more क्रेंग जो व्यक्ति हैं यह आपके अमेरीका की हैं इनको ही आपके सुपर कॉम्पीतर का फाधर यानि की जनक बोला जाता है इतनी चीजें आपको याद रखने हैं आपके सुपर कम्पीटर के बारे में तो यह आपने वर और computer और वर्डे की तौर पर क्रेयर रिसर्च कंपनी मनाती है आई चलते हैं next question की और question है आपसे की computer data की सबसे छोटी एकाई आपसे पूछी जा रही है byte, bit, file यह record तो computer data की जो सबसे छोटी एकाई है वो आपकी bit माने जाती है कौन माने जाती है next question है आपके Michael Angelo है मैं आपको बता चेकी हूँ option से आपके एक प्रकार का computer virus चुहों मैं फैलने वाला रो, cancer के बचाव वाला वायरस या फिर cancer का उत्तरदाई वायरस तो Michael Angelo एक प्रकार का आपका computer virus होता है यह आपके computer virus भी एक software ही होते हैं क्या होते हैं आप समझना virus को मतलब जैसे हमारा जो कॉरुना वायरस है वो नहीं ठीक है यह आपके software ही होते है software program ही होते है जो आपके computer में आपके विना जाने आपको पता भी नहीं रहाए कब आपके सब्सक्राइब नेक्साइब ननी सबने सब इस데 बहुत हैं कि सब्सक्राइब सब्सक्राइब कॉंसी बहुती है तो तो जी जरी Bye fini Gmail इसाम आप मतलब षतeschत यहां पर बायने थे समझाब है वाहा आपकी लागव कि Celtobile और बन के फॉर्म में होती है, computer को सरफ और सरफ जीरो और बन के फॉर्म वाली भासा ही आती है, हम तो उसे English में input देते हैं, लेकिन computer उस English में दिए गए input को पहले जीरो और बन के रूप में परिवर्धित करता है, then आपका जो CPU इसको प्रोसेस करता है, और हमें output हमारी ही भासा में मिलता है, यह आप बात में जानेंगे, कि यह 0 और 1 के फॉर्म में आपका कौन परिवर्धित करता है, और फिर आपके computer जो हैं, इनको CPU प्रोसेस करते हैं, तब आपका output जेनरेट होता ह वो आपको आपके भासा में मिलता है तो कैसे हुआ ऐसे कि आपके 0 और 1 की फर्म की भासा आपके ही भासा में आपको मिली तो ये आप जानेंगे कि इसमें आपका किसका युगदान होता है आएए चलते हैं next question क्यों और तो question है आपका अंग्रेजी भासा के समान उच इस तरी कंपीटर भासा है Fortrain, Pascal, Cobol ये C++ तो आपको बता दे कि अंग्रेजी भासा के समान जो कंपीटर के उच इस तरी भासा है उसका नाम कोबोल है कोबोल के पूरा नाम बहुत important बनता है तो कोबोल का पूरा नाम है Common Business Oriented Language क्या कहा हमेंने Common Business Oriented Language ठीके ये जो हैं आपकी कोबोल के पूरा नाम है कोबोल जो है आपके सरकारी व्यवशाय बित्त और प्रशास्निक प्रणालियों में यूज की जाती है आए चलते हैं Next Question की और Question है आपसे की वही युकती जिसके द्वारा आकड़ों को टेलीफोन की माध्यम से वाइनरी सिगनलों की सहायता से भेजा जाता है कहलाता है Mouse, Keyword, Monitor या Modem तो वो युकती आपकी Modem होती है जिसके द्वारा टेलीफोन की माध्यम से वाइनरी सिगनलों को भेजा जाता है ठीक है, क्या होती है? Modem होती है, Modem का पूरा नाम होता है आपका Modulator, Demodulator Demodulator ठीक है, यह आपकी एक Hardware Device होती है Hardware Device का मतलब होता है जिसे आप छू सकते हैं, टच कर सकते हैं यानि कि महसूस कर सकते हैं एसी डिवाइस को हम लोग Hardware Device कहते हैं तो Modem जो है, आपकी एक Hardware Device होगी कई लोगों ने, आप मैंसे Modem देखा होगा जब आप Modem देखेंगी, तो आपको समझ लग जाएगा कि Modem आपकी एक Hardware Device होती है यह जो Modem होती है, यह आपके Computer को Cable Cable या Telephone Line तो Cable या Telephone Line के माद्धिम से डेटा भेजने का कार आपकी Modem करती है ठीक है, यह जो Modem है आपका यह Digital सूचना को Modulate करती है Digital सूचना का मतलब है जैसे आपके Laptop, या फिर आपके जो आपके Phone है, इनमें जो भी आपकी सूचना होगी, वो Digital Form में होगी Digital Form का मतलब है, जो आपके Soft Copy के Form में हो, तो आपकी चीजें Computer में या फिर Laptop में जो Information है, वो Soft Copy के Form में होती है, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, Digital सूचना, तो आपके जो Digital सूचना होती है, जैसे आपकी यह Digital सूचना होगी इसको Modem क्या करेगा? Modulate करेगा, Modulate करके Analog Pra groom में भेजने हैं किसमें? Analog Pra Rook मैं? ठीक कौन भेजता है? आपका Modem भेजता है फिर यह जो Analog Pra Doop है Analog Pra territor से सिगनल मिलता है फिर इस single करते हैं? Demodulate करते हैं Demodulate करने का काम आपके Modem करेगे Demodulate करके Digital तो इतनी चीज़ें आपको याद रखना है कि आपके मॉडम क्या करते हैं कि डिजिटल सूचना को यहां इन्होंने एनालाग प्रारूप में बेजा किसने बेजा मॉडम ने और साथ इसाथ एनालाग प्रारूप से जो सिगनल मिलता है उसे फिर से दिमॉडुलेट किया और डिजिटल रूप में इसने गरण किया तो यहां पर आपका ऑप्शन फोर्थ एक दम करेक्ट होगा आपक ह democrat है किसे इन्हों की वु है इसे और फोर्थ में इसाथ है और लोग आपसे कि विष्व में स्रवादे इसे भारत ह तो विश्वार्वाद कम्पीटरों बाला देश आपका शेयुक्त राज अमेरिका माना जाता है वहीं जापान का एक कम्पीटर है फोगाकु जुभ जो ए आपका विश्व का सबसे फास्से अपर से सुमक्पीटर माना जाता है अगर आप में पूच्छा यह दिदोла आपको आपका एक सुपर कंपीटर है जो कि आपके जपान की दोरा डिजाइन किया गया है यह अब तक का सबसे फास से सुपर कंपीटर माना जाता है ठीक है आए चलते हैं नेक्स कोश्चन की वर कोश्चन है आपसे कि कंपीटर सक्षरता दिवस कब मनाया जाता है एक दिसंबर दो दिसंबर बावीज दिसंबर उननीस दिसंबर तो आपको बता दें कि एक दिसंबर को तो आपका मनाया जाता है क्या मनाया जाता है इट्स दिवस ठीक है उननीस दिस मेरे आपर computer सक्षरता दिवस मनाय जाता था तो ये जो है 2 December को प्रतिवर्स आपके computer सक्षरता दिवस celebrate किया जाते हैं बहुत ही important question है ये वाला आपका computer सक्षरता दिवस जो है आपका पहली बार कब मनाय गया था तो ये जो है आपका पहली बार आपके 2 December 2001 को मनाय गया था किसके द्वारा मनाय गया था तो N, I, I, T के द्वारा पहली बार 2001 में आपका computer सक्षर्टा दिबस मनाय गया था आए चलते हैं Next question की वर Question है आपसे कि अधिकतर computer समझ सकते हैं आपसे question है कि आपके जो computer है वो क्या समझ सकते हैं वेसिक भासा भी नहीं समझ सकते हैं मैं आपको पहरे भी बता चुकी हूँ कि आपके computer सिर्फ और सिर्फ binary भासा यानि कि जो 0 और 1 के form में होंगे उससे ही समझ सकते हैं तो आपके 0 और 1 के form वाली भासा होती है आपके उच्च इस्तरी भासा यानि कि अंग्रेजी सिर्फ और 1 के form वाली भासा ही समझ सकते हैं और आपके उच्च इस्तरी भासा में आते हैं आपके जावा, C++ ये सभी चीज़ें आती हैं नेक्स कोश्चन है आपसे कि Microsoft Company के संसापक कोन है? सुन्दर पिचाई, बिलगेट्स, मुकी संबानी, इन मैंसे कोई नहीं तो Microsoft Company के संसापक आपको बताना है अम्बानी जी तो नहीं है और पिचाई सहब जो हैं आपके Google के CEO हैं बिलगेट्स जो हैं आपके Microsoft Company के संसापक माने जाते हैं ठीक है इन्होंने आपके Microsoft Company की स्थापना कब की थी यह जानते हैं साथ ही साथ आपको एक चीज़ दर बता दू कि जो Microsoft है यह विश्व की मैं विश्व के सर के बात कर रहे हूं यह विश्व की सबसे बड़ी कि इसुप्वेर कंपनी थीक है यह विश्व के सबसे बड़ी software कंपनी है कब इस्थापना की में चुकि यह विश्व की सबसे बड़ी software कंपनी है तो इनके headquarter भी important मांते हैं इनके headquarter Fahrenheit आपके Americaайт अमेरिका में रेड मंड में ठीक है रेड मंड मैं आपकी हैड़कॉाटर देखने को मिलते हैं माइक्रोफ्ट के आए चलता है नेक्स्ट कोश्चन के और जो कि है आपका कि डवलू, डवलू, डवलू का पूर्ण रूप है worldwide web, working window, window, worldwide या फिर world working web तो www का पूरा नाम होता है आपका worldwide web इनकी first option एक दम correct होगा यदि आपसे अगरेजी मेना देंके हिंदी में दे दिया जाए तो आपके www का पूरा नाम होता है विश्व utilizar ब्यापी बैब ये जो हैं आपके नाम होते हैं आपके www के इनकी खोज बहुत जादा important है कि www की खोज के रहोंने कि थी की खोज सर टिम वर्नर्स ली ने की थी कब की थी 1989 में इन्होंने खोज की थी www की चिक होता क्या है ये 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 जो कि आपस में जोड़े hypertext दस्तावेज होते हैं दस्तावेजों को internet द्वारा प्राप्त करने की प्रणाली होती है क्या होते हैं आपस में जोड़े जो hypertext दस्तावेज हैं इन सब को internet से प्राप्त करने की प्रणाली होते हैं आपके विश्वव्यापी बैब ठीक है आए चलते ह है next question की ओर question important है आपसे question सूचना राजपत किसी कहा जाता है यह किसे कहते हैं email को cellular phone को Pager को यह फिर internet को आपको बता दें सूचना राजपत हैं इंटरनेट को कहा जाता है बहुत जादा important है question आ सकता है आपकी परिक्षा में तो याद रखना है next question है आपसे कि email का जन्मदाता किसी माना जाता है विल्गेट्स को जी टिमोथी को टिम बर्नर्स ली को रे टाम लेंशन को तो आप सभी को पता है कि Microsoft Company के सब्सक्राइब उनका नाम है विल्गेट्स सहाब टिम बर्नर्स ली सहाब ने तो हमारे डबलु डबलु की खोज की थी और आपके बचते हैं जी टिमोथी सहाब और रे टाम लेंसन तो email के जन्मदाता आपके रे टाम लेंसन जी को माना जाता है email से आप लोग भली बात ही पढ़े जाते हैं तो आप लोग email के बारे में काफ़ी जाधा परिशत हैं कि email से हम लोग क्या करते हैं तो email से हम लोग जो है mail करते हैं मिल का मतलब है message करते हैं ठीक है next question है आप से कि पहला computer भारत में कब और कहां लगाया गया था very very important question कि पहला computer आपके इंडिया में कब और कहां पर लगाया गया था तो आप्सन से आपके आई टी डेली 1973 आई टी वेंगलोरी 1971 आई आई एसो कौलकाता 1955-1965 आपको बता दें कि पहला कंपीटर आपकी प्यारे भारत में आई एसो कौलकाता में लगाया गया था तो 1955 में आई एसो का मतलब है इंटरनेशनल स्टेंडर्ड और्गनाइजेशन ठीक है यह जो है आपके ISO की पूरा नाम है इंटरनेशनल इस्टेंडर और ओर्गनाइजेशन ठीक है तो पहला जो आपका है नई डिली का कॉलकाता का मुंबई का यह चिन्ने का तो भारत का पहला कंपीटर डिली का है इसलिए अप्शन बन एकदम करेक्ट होगा नेक्स कोशन है आप से कि भारत में रेलवी के अंतरगत सर्व प्रतम कंपीटर आरक्षण व्यवस्ता कहां प्रारम की गई थी दिली म कॉलकाता में मुंबई में यह चिन्ने में तो आपको बता दें कि भारत में रेलवी के अंतरगत सर्व प्रतम कंपीटर आरक्षण की व्यवस्ता है वह आपके दिली में शुरू की गई थी तो ऑप्शन बन एकदम करेक्ट होगा नेक्स कोशन है आपसे कि CPU का बिस्तरत इतना ज्यादा चीजों से है भूचल हो जाओ तो फिर वहीं चीज निकलती है मुंसे तो CPU का पूरा नाम होता है कि Central Processing Unit आपका Second Option एकदम करेक्ट होगा आपके CPU को प्रोसेसर भी कहा जाता है प्रोसेसर किसे कहेंगे जो प्रोसेस करेगा प्रोसेस करने का काम है कि वर्क करने का काम किस ने किया वर्क करने का काम होता है आपके CPU भाई साब का आपने जो भी अपने कंप्वीटर में कार किया है वो कार आपका जो आउटपुट है इनको डिस्प्ले करने का काम करता है सारा का सारा दिमाग का काम जो है आपकी CPU भाई सब करते हैं तो याद रखना है कि आपकी CPU को प्रोसेसर भी कहा जाता है कि प्रोसेसर जो है आपकी प्रोसेस करने का काम करते हैं कौन सी प्रोसेस कप पर फॉर् यह सारे चीज़ें आपके CPU भाइसा भी डिसाइड करते हैं यह आपके मॉनेटर का कारें सरफ इतना होता है जो भी आउटपुट है इसको डिस्प्ले करना देट सिट चीक है चलते हैं नेक्स कॉस्चन की और कॉस्चन आपसे की ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का प्राड़ किन होने किया इन सब चीज़ें के बारे में आप जानेंगी तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए फिर अगले वीडियो के लिए भी आपके माइक्रोसोफ्ट ने एपल कंप्यूटर ने जीरोक्स कॉर्पोरेशन ने यह फिर आईबीम ने तो आपके जो ग्राफिक सब्सक्राइब कार किसी ने किया है तो वो आपके बीम् moreksyme झीजिए ऊधिन ज класс ग्रीय को शुटी को डहएं हम इंत चीजों को देख रहे है हम इंट्रेक्ट हो रहे हैं हम आंज बिल्स ऑम से ने याफिकल यूजर इंटरफेस्हों में जो उप्योग करता को computer उपकरोनों की मध्यम से जो ग्राफिकल आइकन्स होते हैं इनको दिखाने का कारे करते हैं तो याद रखना है option third एकदम correct होगा आये चलते हैं next question की और जो की है आपका की graphical user interface में प्रोग्रामों को दर्साने के लिए चोटी चोटी तस्वीरों का प्रियोग किया जाता है यह कहलाते हैं मैंने अभी आपको बताया है आप शाये समझ जाए फिगर फाइल आइकन यह फोल्डर तो graphical user interface जिनने आप GUI भी कहते हैं GUI तो आपके जो GUI होते हैं इनमें प्रोग्र में क्या सही है आपके जो Windows होते हैं मैं Windows operating system की बात कर रहे हुं कि Windows में फाइल नीम के सम्भाइद में क्या सही है अधिक्तम 200 55 करेक्टर का प्रियोग हो चल्ड़ के जा सकता है विसेशच चिन्नों का प्रियोग नहीं किया जा सकता है खाली स्थान का प्रियोग किया जा सकता या उप्रोब तो सभी तो आपको बता दें कि आपकी Windows में फाइल नेम की सम्बंद में यह सभी कथन सही है अधिकतम 255 करेक्टर का प्रियूग किया जा सकता है विसे इस्चिनों का यूज नहीं कर सकते हैं खाली सथान का प्रियूग किया जा सकता है तो अपरोब तो सभी पा फाइल नेम डेटा यह फिर सूचना तो हम लोग उन्हें फाइल नेम कहते हैं क्या कहते हैं फाइल नेम कहते हैं नेक्स कोच्टन है आपसे की Windows में डिलीट केगी फाइल चली जाती है अब तो हमारे Windows ऑपरेटिंग सिस्ट्म के लावा फोन में यह सब सिस्टम आने लगे हैं जैसे मेरे पास सेमसंग का फोन है तो सेमसंग में आपके रिसाइकल विन होता है मुझे अधर फोन के बारे मैं नहीं पता है तो आपके आपके जो विंडोस ऑपरेटिंग सिस्टम ml में इनमें Delete RAW इसमें दिलीट करें हैं जैसे मैं फॉन मेंकुछ बिलीट कर देती हूं तो में रिसाइकल स्थाइकल में चला जाता है जब तक म्याktμεर सब्सक्राइब और देखें तक फोन में बनी रहती हैं तो आपके जो चीजा ड्लiट की गई होती भी कि लीट में इस तरीगे लेटेश करना जो आपके लेपटाउका में सप्दाइग से अपको देखता है तो उसमें बिल्खुल कुछ नहीं देखएगा एकदम आपको खाली दिखेगी यह recycle event ठीक है अगर आपने इसमें कुछ डिलीर कर दिया होगा अपने laptop से तो यह पता भरना शुरू हो जाती है यह चीज यह भरना शुरू हो जाती है जब मैंना first time देखा तो मुझे थोड़ा सा जीव से लगा था लेकिन ऐसा होता है आप दे लुब 2 का प्रेयोग करते हैं या एन मंसे कोई नहीं आप से simply यह उचा गया कि कंपीटर को बंद करने के लिए supply बंद कर देते हैं तो हम लोग क्या से करते करते हैं सब्डाउन डायलोग बॉक्स का प्रियोग करते हैं ठीक है क्या करते हैं सब्डाउन डायलोग बॉक्स का प्रियोग करते हैं नेक्स कोश्चन है आपसे की विंडोज में कट एवं कॉपी की गई फाइलों को प्रियोग से पूर्वर रखा जाता है वेरी वेरी इंप प्रेश्ट करेंगे यही मेरे कहने का मतलब है ठीक है कि कट कि कट या कॉपी करने से पूर्व जो आपके आपके जो जो भी इनफोर्मेशन रखते हैं क्लिप बोर्ड में फॉर्मे पेंटर में नोटपेड में या इन में से कोई नहीं तो ऐसी चीज़ों को हम लोग रखते है में क्लिप बॉअर्ड एकडम करेक्ट होगा नेक्सक्त ने इंच कोशन है अपसे कि व्वम्ध का मेश्ट करणस्ड चना जाता है है कि क्ट यह कौन सा मेनु चुना जाता हैं आपके प्रिंट的 के आपने करवाया होगा कभी लैप्टोप में जैसे मैंने करवाया तो मैं बता दीती आपको कि जब लुग्ट कर वाते हैं तो मेन्य चुनना होता है उसका नाम होता है आपका फाइल मेनु में जाएंगी तो आपको बहाँ पर सारे उप्सन मिल जाएंगी तो आप से सिंप्ली यही मुझा गया था कि प्रिंट करने के लिए हम लोग कौन सा मेनु चुनते हैं तो फाइल मेनु चुनते हैं ठीक है की आपके जो सौफ्ट supporters का सब्क्राइन की सुचित है ठीक है टूर्ण होते क्या है टूर्ण ज कि आपके useum कि पंक्ति होते हूं यह क्या होते हैं आपके आईकंश की आईकन की पंक्ति अ क्लिक कर सकते हैं यह बैब ब्राउजर वर्ड प्रोसेंसिंग और आपके जो एप्रिकेशन सोफ्ट्वियर ने इन सभी पर रहते हैं ठीक है आप कभी देखना तो आपको ऊपर आपका टूल बार दिख जाएगा जैसे मैं आपको बता देते हूं आपको पतली सी लाइन देख जैसे यह अपकोई ब्राउजर जो भी आप ब्राउजर यूज करते हैं मेभी आप लोग मोजिला firefox या पर क्रोम का या फिर यूसी ब्राउजर के यूसकर तो चैसे आप खोलेंगे तो आप देखेंगे कि जो आपका ब्राउजर और ओर प्रोसेसर जो आपके रहते हैं जि जितना याद रहे हैं आपको बता दे रहें फिर इस तरीके से रहता है फिर उसे चोटी-चोटी से आईकन यहापर बने रहते हैं तमां सारे जैसे first वाला तो आपका file का होता है मुझे अच्छी से आद है first वाला तो यह जो हैं आपके टूल बार होते हैं ठीक है आए चलते हैं next question की और question है आपसे की email का full form क्या है very very important question की आपके जो email होता है उनके full form क्या है electronic mail, electric mail, electromagnetic mail इन मैंसे कोई नहीं तो email का जो पूरा नाम है इसका पूरा नाम होता है आपका electronic mail क्या होता है electronic mail जो आपके email होते हैं यह आपके दो चीज़ों से बने होते हैं पहला username यह सभी चीज़े में बहुत important बता रहे हैं और सभी की होना चाहिए हमें पढ़ना वही है जो हमारे एक्जाम में पूछा जा रहा है बाकी PhD करके आप कुछ हां से लिंक कर पाएंगे तो यह सभी चीज़ें याद रखने हैं कई बार एक्जाम में आपसे पूछा जाता है कि email बना होता है तो email जो है username और domain name से बना होता है ठीक है किस से बना होता है आपका username और domain name से बना हुआ होता है जैसे मैं आपको समझाती हूँ एक email id मैं यहापर लिखती हूं 93 98 at the rate gmail dot com अब यहाँ पर मैं सभी दर्सकों को एक बात बता दूँ कि यह जो है email ID मैंने एक example दिया है कहीं आप लोग इस पर mail करना सुरू ना कर दें यह मेरी email ID नहीं है मैंने example आपको set करके दिया है कि मान के चलिए कि यह एक email ID है अब इसमें आपको मैं समझाओंगी कि username क्या होता है domain name क्या होता है and why we use the add the rate तो add the rate एक ऐसी जीज है जो आपके username को domain name से अलग करते है आपका server इसी add the rate से पहचानता है कि कौन सा username है और कौन सा domain name है आपके domain name का यहाँ पर क्या नाम है Gmail Gmail क्या है यहाँ पर service provider है जो हमें service provider कर रहा है जैसे हम लोग Gmail यूज करते है तो gmail.com आता है यदि हमने yahoo वगरा यूज क्या होगा तो yahoo आपका हाएगा तो आपके जैसे gmail हुआ yahoo हुआ outlook हुआ and आपके radiff email हुआ यह सब आपके service provider होते है जिनसे आप लोग freely mail कर सकते है ठीक है तो यहाँ पर आपका gmail जो है आपके domain name है ठीक domain name क्या है हमारा gmail.com वहीं पर आपका nancy 98 क्या है यहाँ पर nancy 98 यह आपका user name कहलाएगा ठीक इनको अलग करने का काम हमारे add the rate ने किया I hope यहाँ पर आपको gmail यह क्या है मैंने बताया आपको service provider है जो हमें service दे रहे हैं gmail की यहाँ पर आपका yahoo भी हो सकता है यह सब हो सकते है आपके जो भी service provider होगा उसका नाम यहाँ पर आएगा I hope यहाँ पर आप समझ गया होंगे कि email कैसे बनता है तो आपका email username और आपके जो है domain name से बनता है चलते हैं next question की और जो कि है आपका कि चित्र संदेश यानि कि video message निजी इनवोक्स में कितने दिन बना रहता है कितने दिन रहता है 28 days 30 days 7 days या फिर 5 days बताना है आपको कि चित्र संदेश यानि कि video message कितने दिन आपके निजी इनवोक्स में बना रहता है यहाँ पर मैं मेल की बात कर रही हूं जहाँ पर आपका इनवोक्स होगा तो आप लोग देखना कि कितने दिन आपका वीडियो मेसेज बना रहता है यह जो वीडियो मेसेज है यह आपका maximum 30 days तक ही बना रहता है option 2 एकदम correct होगा 30 days तक ही आपका जो है निजी इनवोक्स जो होता है आपका मेल का उनमें आपका वीडियो मेसेज बना रहता है आईए चलते हैं next question कि वोग question है आपसे कि vlog सब्दों सब्दों का सहीँजन है बेब लोग बेब लोग या फिर आपकी बेड लोग आपको बता दें कि जो ब्लोग है आपके दो सब्दों का सहीँजन होता है बेब लोग ठीक है यानि कि आपका first option एकदम correct होगा बेब लोग ठीक है next question है आपसे कि CC क्या है very very important question CC क्या है computer की भासा एक से अधिक व्यक्तियों को email की copy भेजना ब्यापारिक भासा इन मैंसे कोई नहीं जैसे मैंना एक से अधिक व्यक्तियों को जो है mail भेजने के लिए CC का use किया हुआ है तो जो CC होते हैं एक से अधिक व्यक्तियों को mail भेजने की पद्धिती होते हैं इसले option 2 एकदम correct होगा and next question है आपसे कि निमलकित मैंसे कौन सा निसुल के email सेवा परदाता है hotmail, rediff mail, yahoo या फिर सभी आपको बता दें ये सभी आपको निसुल के email प्रवाइड करते हैं सेवा प्रदाता है next question है आपसे कि परति एक email account में एक storage area होता है जिसे कहते हैं hyperlink, IP address email attachment या फिर mail box question आपसे simply यही है कि जैसे ही आप अपना email खोलेंगे या Gmail खोलेंगे जैसे आप Gmail कहते हैं Gmail account जहां रहता है आपका जैसे आप अपना email खोलेंगे जो आपका app रहता है कुछ इस तरीके से रहता है आप अपने Gmail को खोला तो आप देखेंगे email account में एक storage area है जहां पर आपके सभी-सभी email रहते हैं तो उसको क्या कहते हैं तो उसको हम लोग mailbox कहते हैं क्या कहते हैं mail box कहते हैं mail box में आपके सभी-सभी email सो रहते हैं and next question है आप से की video conferencing है question है आप से की video conferencing है दूरभीन प्रध्योगी की का उपयोगे करते हुए वीडियो कॉल का परिचालन दूरभास पर कॉल का परिचालन दूर संचार परद्योगी की का उपयोगे करते हुए वीडियो कॉल का परिचालन या इन मेंसे कोई नहीं हम सभी लोग वीडियो कॉल से भली माती परचत है तो आप सभी लोग समझ गहेंगे कि option 30 करेक्ट हो सकता है इन मैंसे कि दोर संचार पर अध्यगी की का उपियो के करते हुए वीडियो कॉल का परिचाला नहीं हमारा सही होता है वीडियो कॉंफरेंसिंग के बारे में next question है आप से computer का जनक किसे माना जाता है very very important question कि computer का जनक किनहें माना जाता है जैक किल्वी विलगेट्स चाल्स वेविज या फर पासकल तो जैक किल्वी सहाब में तो IC चिप्स बगएरा का जो है आपका इन्वेंशन किया था इन्होंने जो है आईसी चिप बगरा जो होती है इनको अविस्कृत किया था वहीं बिलकर साहब जो थे इन्होंने तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की खोच की थी एंड आपके चाल्स वबच जो है यह जो है आपके माने जाते हैं कंपीटर के जनक क्या कं कौन माने जाते हैं छाल्स वबच सहा माना जाते हैं आधुने कंपीटर के मेंुस्ट के विग्यान के जनक कैने माना जाता है आपके छाल्स चानल्स स्वाआइस जानक है खींगे इन्होंने जौव रखरीक्त in 1922 तो यह त्ववाइस हो गया 1822 एव थे इन आललिकल इंजन चाहिए इन सँम्हाई कुड़ सब्सक्राइब यह आपकी पाप से चलने वाली मसीन थी वही आपके पंचकार के दिसा निर्देशों पर कार करने वाले युगती थी तो आपके चाल्स वविच साब को आपके कंपीटर का जनक माना जाता है अप कंपीटर सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो उनकी फादर का नाम पता होना चाह प्र्थम यांत्रक गरना मसीन में पूंचहा जाता है कि फीया तो फिर्थम यांत्रक गर्णा मसीन का अविचकार और नीसे कोई नहीं नहीं गंपूटर विग्यान के विकास में जो सरवाधिक युगदान है वो अमेरिका की वन न्यूमेन सहब का माना जाता है जब कि बाइनरी प्रणाली जो 01 के फॉर्म में रहती है इन में भी इनका युगदान माना जाता है आपका यह पूछा गया कोश्चन है कि अधुनिक के कि विकास में शर्बादे की योगदान किसका है ब्लेज पासकल चाल्स बेबिज हर्मन हैलोरित या फिर जैक किलवी तो आपको बता दें कि प्रथम अंकिये कम्पीटर की ब्लूप्रिंट की विकास में शर्बादे की योगदान आपके चाल्स बेबिज जी करा है यही चाल्स और आपके दोजने क्या यही तो आरभक को कहां कि सर्वरत्ыт हमादुने कंपीटर का विषखार किया था ऐसे आतों स्कुर क्याता भूद है बताने आपको सर्वरत्हम आदुने कंप्यूटर का वेस्कार कवोई 1946 में 1950 में 1965 में या फिर 1960 में तो आपके आधुने computer का जो अविसकार है 1946 में हुआ था next question है आपसे की एक क्लो वाइट होता है एक लाख वाइट्स दस्टोचोवीज वाइट्स दस अजार वाइट्स या फिर एक अजार वाइट्स तो एक क्लो वाइट्स जो है आपके बरावर होते हैं आपके दस्टोचोवीज वाइट्स के बरावर होते हैं इसलिए आपका option टू एकदम करेक्ट होगा and next question है आपसे की computer आंकड़ों में असुद्धी को क्या कहा जाता है चिप बिट बाइट या बग जैसे हम लोग की सिदी क्या में स्टेक होई है अगर मैंने धोके से बोल जिया कि मम्मी मेरे से कोई गलती हो गई तो पहले पूरी धुनाई हो जाएगी पूरी पूछा पाथ हो जाएगी उसके बाद कूछेगी मम्मी क्या गलती है ऐसी ही computer की भासा में जब कभी आपसे अशुद्यां हो जा software code की होता है जो आपके program भगेरा आप लोग लिखते हOYएं जैसे c में हमलोगgel जाबा मैं प्रोग्राम लिखते हो है तो वो software code मेंसे error और आमके जो बग हैं उनको detect किया जाता है debugging के माध्य rash से फिर से सुनिए मैंने क्या कहा debugging आपकी एक ऐसी प्रिकरिया है जिसके द्वारा software code में से आपके जो बग है इनको detect और correct किया जाता है ठीक है errors को ठीक है इतनी चीज़ें आपको याद रखने बग के बारे में और debugging के बारे में सिमिलर आपके जो हैं दोनों ही बर्ड हैं तो याद रखना है इनके बारे में नेक्स कोश्चन है आपसे की memory सब्द किस से संबंदित है logic से story से या फिर आपके input से या control से यह पहली बात तो सब्सक्राइब कहीं सब्सक्राइब चीजसान करते हैं नेक्स कोशने आपसे कि SIM जो आप लोग यूज़ करते हैं इस SIM का पूरा नाम क्या है very very important बताना है आपको self identity module, self identity machine, subscribers identity machine या subscribers identity module तो SIM का जो पूरा नाम है बहुत है आपका subscribers identity module आपका नाम होता है SIM का बहुत जादा important है next question है आपसे की digital computer किस सिधान्त पर कारे करता है मापन, logic, विद्दुत या फिर गर्ना तो जो digital computer है ये basically आपकी गर्ना पर कारे करते हैं किस पर गर्ना पर कारे करते हैं ठीक है next question है आपसे की computer भासा कोबोल किस के लिए उपयोगी है ब्यावशायक कारे बैग्याने कारे ग्राफिक कारे या इन में से कोई नहीं तो computer भासा जो कोबोल होती है ये आपके ब्यावशायक कारें के लिए उपयोगी होती है कोबोल का पूरा नाम होता है common business oriented language ठीक है ये जो यह आपके नाम होते हैं पूरे कोबोल के important हैं याद रखना है common business oriented language आपके नाम होते हैं कोबोल के जो कि आपके विवशायक कारें के लिए एक language होती है आए चलते है next question की और question है आपसे कि प्रोग्राम हेतो सरववर्थम बि यह basic तो program हेतु जो सरवर्थम विक्सित की गई भासा है वो Fortran है कौन सी है Fortran Fortran का पूरा नाम है आपका formula translation ठीक है यह सब चीज़ें अब प्रचलन में इतनी नहीं रही है और Fortran आपकी काफी पुरानी लेंग्वेज है यह आपके 1950 में विक्सित की गई थी 1950 में किसके द्वारा विक्सित की गई थी आपकी इस भासा की जो करती सुत्र हैं गर्ती सूत्रों में बहुत आसानी से हल कर देती थी यह आपकी Fortran लेंग्विज ठीक तो इतनी चीज़ें आपको र्याद रखना है कि गरती सूत्रों को बहुत आसानी से कौनसी लेंग्विज और आपके अनलेटिकल इंजन का विसकार किया था और रमान जी के बारे में तो आप लोगों को बहुत अच्छी था पता है बहुत की मियनका युगदान के बारे में और आईसी चिफ जो इंटीग्रेटेट चिफ होती है इन पधार्तों से आपकी बनी होती है यह जो आपकी अच्छेटेटी 57 in यह बहुत चोड़ी चोटी से होती है अलोग डिपश के समान होती है बार्त इनका काम बहुत मोठा होता है एक च्शंथा बहुत ज्यादा होती है नेक्स क्वेकंड है यह उपरेटिंग स्टम एक टेडर वेसी सौफट मेल साफु vardı atrás located software और लाने के काम आते हैं उन्हें हम लोग database software कहते हैं ठीक यह जो डेटावेस आपका औरेकल है यह बिसिकली आपका एक relational यदि कभी आप सब पूंच लिया जाया तो याद रहें आपको रेनेशनल डेटावेस कि मेनेजमेंट system है क्या है आपका rdbms है क्या है relational डेटावेस मेनेजमेंट सिस्टम है इसलिए इसे rdvms कहा जाता है ठीक है relational डेटावेस मेनेजमेंट सिस्टम ठीक यह चीज आपको याद रखनी है आपके वर्ल्ड में सबसे ज्यादा यूज किया जाने वाला अगर कोई डेटावेस मेनेजमेंट सीस्टम है तो जो आपका याई रहा है कौन सा है नैसल्य वेल्डश ट्वारा या packaging 21 लोग स्टुल से यूज करते हैं ने में इसलिए इसकाइज करते हैं ये मासीमें द्वारा याम ने भी बको टोग a माइक्रोसोफ के द्वारा माइक्रोसोफ के बारे में बता चुकी हूँ यह किसकी कंपनी है तो यह गैर साहब की कंपनी है और कब विक्सित हुई थी 1975 में इनकी हैड़वाटर आपकी अमेरिका में देखने को मिलते हैं ुइसिक भासा का प्रियोग निम्ने मैं किस कारण के लिए किया जाता है वानची के लिए बच्चो को सिखाने ही तो या प्रार्म मैं पहले सरल चीज़ें सिखाएं फिर हम उससे आगे की चीज़ेंगों पर जाएं तो बेसिक भासा भी एक ऐसी भासा होती है जो प्रारम में सरल भासा को सिखाती है ठीक है इसलिए फोर्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट होगा नेक्स कोस्चन है आपसे कि फोर्ट एलगोल पासकल आधी भासाओं को सीखने के लिए किस भासा को निव का पत्थर कहा जाता है बहुत ही इंपोर्टन कोस्चन है कि फोर्ट एलगोल पासकल ये सभी भासा हैं जो हैं इन सभी भासा को सीखने के लिए किस भासा को निव का पत क्लादी भासाओं को सीखने के लिए चलते हैं next question की और next question है आपसे कि V IOS का पूरा नाम है आपको बताना है कि V IOS का पूरा नाम क्या है बहुत important question है यह वाला कई बार exam में पूछा भी गया है आपसे तो बताईए कि V IOS का पूरा नाम क्या है basic internal output system basic extra operation system या फिर बेसिक इन्पौट आूट्पूट सिस्टम यह बेसिक इंटर्नल सिस्टम तो अपको बता दे कि वी आई-उय्स का पूरा नाम होता है आपकाया BASIC तो CD जैसी चीज़ों का यूज जो है कम होता गया अब तो सब कुछ हमारा CD के बिनावी हो जाता है तो यह जो CD था इसका पूरा नाम क्या था आपको बताना था compressor data compressed disk यह computerized data यह compact disk तो इस CD का पूरा नाम था आपका compact disk क्या नाम था यह जो compact disk है यह आपके data को store करती है किसको data को store कर सकती है साथी साथ इसमें हम read भी कर सकते हैं और write भी कर सकते हैं ठीक यह आपके एक storage device है जिसमें हम लोग read और write दोनों ही action परफॉर्म कर सकते हैं ठीक है next question है आपसे के निमलकित मैंसे कौन सा एक computer की भासा नहीं है आपसे पूछा गया है कि इन मैंसे कौन सी आपकी computer की भासा नहीं है basic fast Fortran यह c c language भी होती है c++ भी होती है और java भी होती है यह आपकी language होती ह ब्रॉंद तो धीक है लेकिन फास्ट कोई भासा नहीं होती कोबवल भी आपकी यह भासा ही थी ठीक है लेकिन फास्ट कोई भासा नहीं थी ठीक चलते हैं next question है और question है आपसे की Apple क्या है computer भासा computer network 1 फल 4 वीडिका एक computer तो एपल जो है आपका एक 4th generation का माक्रों सब्सक्राइब कि continuing time the structure bi-sans का माक्रों प्रोसेशर का सब्सक्राइब इतना जाड़ा डिया कि आपके झो 理 पर accusation हो पहुत जल्दी पर्फूंदें लगे यही था कि उन्हों ने जो यहां प्रॉसेशर की स्फीट बहुत जादा बढ़ा दी और मेलियन ऊफ instruction अब बहुत ज़ल्दी perform हो जाते हैं तो जो माइक्रो प्रोसेसर हैं इनमें LSI LSI का मतलब होता है large scale integration large scale integration और आपका एक और होता है होता है VLSI यह जो VLSI होता है इसका मतलब होता है very large scale integration से क्या हुआ कि माइक्रो प्रोसेसर की छंता में और ज्यादा ब्रद्धी हुए तो LSI और VLSI जो है आपकी इनका यूज आपकी फोर्थ जैनरेशन के कंपीटर में हुआ एक्साम में पुचा जाता है कि 4th generation की कंपीटर में प्रियुक्त हुआ आप से उप्षन में दे दिया जाएगा vacuum tubes आपके transistor microprocessor ये फिर कोई आडवाईस दे दिया जाए तो microprocessor का यूज जो है आपकी fourth generation में हुआ था LSI VLSI प्रणाली का यूज हमारे 4th generation के computer में हुआ था क्योंकि LSI वो VLSI यह एक ऐसी प्रणाली थी जिन्होंने Micro processor की चमता को बढ़ाया था ठीक है चलते हैं next question की गोर प्रणाली की नकल करने वाला सबसे तेज गती वाला computer होगा Super computer, Quantum computer, Mini computer या Micro computer तो आप सभी को लग रहा होगा कि आंसर Super computer होगा जी नहीं Super computer नहीं होगा आपसे जैसे पूछा गया कि सबसे तेज गती वाला computer तो आप लोग ने Super computer होला लेकिन question को ध्यान से पढ़े यह question यह है कि मस्तिस्की की कारे प्रणाली की नकल करने वाला सबसे तेज गती वाला computer कौन सा है तो वो होगा आपका quantum computer quantum computer आपके मस्तिस्की की कारे प्रणाली की नकल करने में सक्षम होते हैं आजकल question आपके quantum computer से पूछे जा रहे हैं तो आपको quantum computer के बारे में याद रखना है यह जो quantum computer है यह आपके क्यू बिट्स का यूज करते हैं या फिर आपकी quantum बिट्स का यूज करते हैं अगर जीवन में कभी पूचा जाए एक्जाम में तो याद रखना कि क्यू बिट्स का यूज करते हैं नेक्स कोशन है आपसे की देश का पहला कम्पीटर साक्षर जिला है एना कुलम, तिरुवन लूर, विलुपुरम या फिर मलापुरम तो देश का पहला कम्पीटर साक्षर जिला है आपका मलापुरम जो की आपकी केरल राज्य में हैं आपका कम्पीटर साक्षरता दिवस मना चावला परम कोलम्भिया चावला तो आपकी जपान द्वारा विक्षित किया गया है चाहर नासा का पूरा नाम है आपका सब्सक्राइब करनाटक राज में पढ़ते हैं कहां पर करनाटक राज में पढ़ते हैं नेक्स कोश्चन आप रमदीव यह तो आपका विश्च्व का पर्थम अधिस्व कोन सा है बहुं करने वालाई करने की वालास कौर do software ने वीकास करने वाली एक संसाय सीलिए अंट फाइल एक दम करेक्ट होगा, नेक्स्ट कोश्टन ने आपसे कि आप अपना personal file folder रख सकते हैं, माई फोलडर में, माई डॉकुमेंट में, माई फाइल्स में या माई टेक्स में, है important question है कि आप our personal file order कहां रख सकते हैं तो यह हम लोग माइ डोकुमेंट में रख सकते हैं कहां पर माइ डोकुमेंट में रख सकते हैं इसलिए आपका option to एकदम करेक्ट होगा next question है आप से कि बरतमान में प्रयुक्त हो रहे window को क्या कहते हैं very very important question इसे हम लोग एक्टेब बिंडो कहते हैं जो आपके बर्तमान में यूज हो रही होती है नेक्स कोशन आपसे कि इन में से कौन आपके MS Office Package Program नहीं है MS Word, MS Excel, MS Access या फिर WordPad तो आपके WordPad जो होते हैं यह आपकी MS Office Package Program के अंतरगत नहीं आते हैं तो आखिर कौन-कौन से आपके MS Office Program Package के अंतरगत आते हैं आईए जानते हैं तो आपके Microsoft Office Package के अंतरगत आपके चार प्रोग्राम आते हैं कौन-कौन से चार हैं आईए जानते हैं इनके बारे में पहला है आपका MS Word दूसरा है आपका MS Excel यह बहुत इंपोर्टन चीज़ है याद रखना है एक्जाम पूछा जाता है और थर्ड है आपका MS PowerPoint जैसे मैंने इन सब का यूज किया है तो मुझे पता है लेकिन अगर आप लोगों में से किसी ने भी इनका यूज किया है तो आप लोग समझ सकते हैं कि यह सब लोग हमारे जो हैं MS Office Package प्रोग्राम के अंतरगत ही आते हैं और फूर्ट नमबर पर आता है आपका MS Access ठीक है MS Access तो यह चार जो आपके प्रोग्राम है यह आपके MS Office Package के अंतरगत आते हैं MS Word, MS Excel, MS PowerPoint आपके MS Access ठीक है याद रखना है इन चालों के बारे में तो यहाँ पर आपको लोग समझ चुके होंगी कि word bet आपका नहीं आता है नेक्स कोश्चन है आपसे कि MS Word का प्रियोग किया जाता है संख्यात्मक डेटा संसोधन है तो टेक्स डेटा संसोधन है तो चित्र डेटा संसोधन है तो या फिर इन में से कोई नहीं तो आपके MS Word का use जो है आपके text data संसोधन है तो किया जाता है इसलिए option 2 एकदम correct होगा याद रखना है इस बारे में आपको next question है आपसे कि MS Microsoft Office का निजी सूचना प्रबंदख है important question है access organizer outlook या internet explorer तो आपके MS Microsoft Office का जो निजी सूचना प्रबंदख है उसका नाम है आपका outlook इसलिए option 3 एकदम correct होगा चलते हैं next question की और question है आपसे की new नए document के लिए keyword shortcut है आपको बताना है कि new document के लिए आप कौन सा keyword shortcut use करेंगे आपको keyword की shortcut keys के बारे में थोड़ा वह जानकारी होगी नहीं होगी तो आप दीरे दीरे इस वीडियो में सीख जाएंगे कुछ यहां पर आपको shortcut keys देखने को मिलेंगी फिर आगे भी वीडियो रहेंगे तो उनमें कई सारी shortcut keys देखने को मिलेंगी तो आप लोग समझ जाएंगे shortcut keys जो important important है उन सभी के बारे में तो नए document के लिए shortcut की है उसके आपके option दिये है कि CTRL यानि की control plus M control plus B control plus shift plus E control plus N तो नए document के लिए keyword shortcut की है वो है आपकी control plus N next question है आपसे की word wrap की क्या फिसेशता है very very important word wrap की क्या फिसेशता है तो आपको बता दें कि word wrap जो होता है वो आविशकता होने पर टेक्स्ट को अगली line में स्वताह भेज़ देता है इसलिए fourth option एकदम correct होगा next question है आपसे कि किसी document की प्रतिक पेज पर सीर्जक यानिकी title page number जैसी सूचना डालने के लिए प्रियोग किया जाता है very very important question जब कभी हम लोग document बनाते हैं जैसे MS word पर ही आपने कोई document बनाया कुछ भी बनाया तो वहाँ पर आपको page number देना है या फ़र आपको title देना है ठीक है यहाँ पर page number one दिया आपने next page को आपको पेज नमबर टू दिया या फिर आपने कोई स्लाइड बगरा बनाई तो उस पर आपको पेज नमबर बगरा लिखना है टाइटल बगरा लिखना है तो ये सबी चीज़ें आप लोग कहां करते हैं फुटर का इनमें से कोई नहीं तो हम लोग हेडर इवन फुटर दोनों के मध्यम से सीरसक और आपके पेज नमबर जैसी सूचना है डालने का काम करते हैं ठीक है इनमें से कोई नहीं तो word processing software जो होते हैं नाम से इस फस्ट है word processing ठीक है तो इनका use जो हम लोग document निर्मार के लिए करते हैं इसलिए option 2 एकदम correct होगा next question है आप से कि email भेजने प्राप्त करने के लिए उक्त प्रोटोकल है very very important question बहुत ही महत्कुन question है यह वाला कि email भेजने और प्राप्त करने के लिए कौन सा प्रोटोकल जो है उक्त होता है FTP यानि की file transfer protocol SMTP यानि की simple mail transfer protocol STTP यानि की आपका hypertext transfer protocol ELP यानि की application layer protocol बताना आपको email भीजने और प्राप्त करने के लिए कौन सा प्रोटोक्ल जो है आपका useful होता है तो वो को है आपके SMTP यह जो SMTP है इनका पूरा नाम आपका simple mail k mail transfer protocol data API अपका प्राप्त करने के लिए ठीक है तो आपके email भेजने और प्राप्त करने के लिए आपके SMTP ही जिम्मेदार होते हैं यदि आपको समझ नहीं आ रहा है मैंने क्या लिखा है तो मैं फिर से लिख देती हूं क्योंकि इन सभी की full form बहुत ही important होते हैं जैसे आपका FTP का पूरा नाम है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल ठीक है SMTP का पूरा नाम है आपका Simple Mail Transfer Protocol ठीक है ALP का पूरा नाम है आपका Application Layer प्रोटोकॉल ठीक है यह जो है इनकी पूरे नाम है याल रखना है एक्जामम पूझे जाते हैं इस सभी चीचे worldly सहने आपसे के email वेजना किसके समान है टीवी चलाने के arose समने बाले का email address लिखते ही Okay पतता लिखते हैं लिखते हैं ऐसे हम लोग email में क्या लिखते हैं हमसामने बाले का email लिखते हैं फिर हमें जो भी वेजना होता है उसको हम बोल मैसेज टाइब करते हैं या फिर पिक्चर वागरा सेंड करते हैं और हम उसको सेंड कर देते हैं ठीक है तो यह जो इमेल वेजना यह आपके पत्र लिखने के समान माना जाता है नेक्स कोशन है आपसे, कि internet के इस्तेमाल के समय, internet के समय, full screen view के लिए, प्रियुक्त की वोर्ड कमांड है, very very important question, कि internet के इस्तेमाल के समय, full screen view के लिए, प्रियुक्त की वोर्ड कमांड कांसा है, आपके F2, F11, F9, typosf10, तो F11 की का जो है use करते हैं, हम लोग internet इस्तेमाल करते समय फुल स्क्रीन व्यू के लिए यदि आप लोग internet का यूज नहीं भी कर रहे हैं यानि कि आप अगर offline भी है offline ठीक है मान के चलिए आप offline है ठीक है offline और online दोनों ही cases में यदि आप चाहते हैं कि हमारी जो स्क्रीन है वो फुल व्यू में दिखे तो हम लोग f11 जो आपकी कीवोड है कीवोड की होती है यह आपकी f11 इसका यूज करते हैं बहुत ही important है याद रखना है यह क्या करती है कि पेज को फुल स्क्रीन मोड पर चलाने के लिए यूसफुल होती है f11 की यदि हम लोग चाहें कि आपके जो फुल स्क्रीन मोड पर आपकी स्क्रीन चले साथी साथ उससे बाहर आने के लिए भी हम लोग f11 की का यूज करते हैं नेक्स कोशन है आपसे की वी ओ आईपी का विस्तारित रूप है बताना है आपको आपके वी ओ आईपी का पूरा नाम क्या है तो आपके वी ओ आईपी का पूरा नाम होता है वाइस ओबर इंटरनेट प्रोटोकॉल वेरी वेरी इंपोरेंट कोशन कि वाइस ओबर इंटरनेट प्रोटोकॉल आपके वी ओ आईपी का पूरा नाम होता है याद रखना है तो आपका जो telnet होता है ये text आधारत एक computer protocol होता है याद रखना है आपको telnet के बारे में next question है आपसे कि यदि आपका computer सोता हा reboot करता है तो संभावना होती है कि इसमें memory परयाप्त नहीं है printer नहीं है, virus नहीं है या फिर बिजली की तीज current है कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा computer जो है अपने आप reboot करने लगता है तो वो किस बज़े से reboot करता है क्या संभावना होती है क्या memory परयाप्त नहीं होती है इसलिए reboot करता है या फिर printer नहीं होता है इसलिए reboot करता है या फर बिजली का 30 करेंट आता है इसलिए रिबूट करता है तो हमारा कम्पीटर अचानक से जब रिबूट करता है तो संभाबना होती है कि हमारे कम्पीटर में वाइरस आ चुके है ठीक है जैसे आजकल कॉरोना वाइरस बहुत ज्यादा प्रसलर में है से कंपिटर में भी virus आते रहते हैं इनी virus की बगजह से हमारा computer reboot करने लगता है नेक्स कोशन आपसे कि जंक email को कहते हैं ये कोशन बहुत जादे है important है जंक email को क्या कहते हैं spam script is Swift या फर इस पूफ तो जंक email को हम लोग spam कहते क्या कहते हैं इमेल कहा जाता है यह अंचाहे इमेल होते हैं यह बिना बुलाए बारातियों के तरह होते हैं जिनको हम नहीं बुलाते फिर भी हमारे फोन में आ जाते हैं यह एड़र्टाइजमेंट बगएरा के जो हैं आपके इमेल होते हैं जैसे आप लोग देखें कि कई सा दिस्क को प्रोटेक्ट करने के लिए इंफेक्टेट फाइल को क्लीन करने के लिए फाइल को डिलीट करने के लिए यह फिर इंस्टब्ड्र प्रोग्राम को हटाने के लिए अब आपको बताना undergraduate की antivirus का प्रियूप करते है एक तो होता है virus virus क्या करता है हमारे computer को effect करता है तो antivirus क्या करेगा antivirus क्या करेगा कि जो हमारी infected file है इसको clean करेगा obviously क्यों इसका नाम antivirus है इसलिए option to correct होगा next question है आपसे की firewall firewall का मुख्य काम है very very इंपोर्टेंट क्वेशन फाइरवाल को मुखकार है आपको बताना है मॉनिटरिंग मूविंग डिलीटिंग या फिर कॉपिंग बताना है आपको तो आपके जो फाइरवाल होती है पहले इसके बारे में जाल देते हैं यह जो फाइरवाल है यह आपके नेटवर्क सिक्यूर देटा होते हैं हमारे डेटा के पैकेट्स धेकट को मतलब है जो हमारा डेटा होता हुटे छूटे चूटे बागों में बाट लिया जाता है exponents least उनको लंग डियोग ढटता है डेटा पैकेट क bisa को प्रीडिफैंट को गंडें जो रूल होते हैं उनकी अनुसार चेक करके तो मैंने देखा कि हर घर में एक बहुत बड़ा सा कुट्ता रहता है तो कुट्ता क्या करता है यही करता है जो प्रीडिफाइन रूल है जो मतलब प्रीडिफाइन रूल का मतलब यह है कि जो पहचाने हुए लोग है सरफ उनको घर में जाने देता है जो पहचाने हुए वो आपका monitoring होता है कि आप लोग समझ गये हैं यह आपके network security में use होता है तो basically यह monitoring ही करता है firewall monitoring का मतलब है जो आपकी जो rules हैं उनकी अनुसार जो check करें आपकी जो चीजें आ रही हैं उनको और फिर उनको आगे जाने दे तो यही तो कुट्ता करता है monitoring का काम करता है घर की घर क monitoring करता है आसपास की लोग का monitoring करता रहता है कि यह हमारे घर में आते हैं यह नहीं आते हैं यह नया परसन है तो इस पर भौकना है यह सब चीज है ठीक है next question है आपसे की proxy server प्रियोग किया जाता है database access के लिए request करने के लिए TCP IP देने के लिए या फिर web page के लिए client request process करने के लि आपको proxy server के बार में बताना है पहली बातों server इस तरीके से नहीं लिखा जाता है server आपका इस तरीके से लिखा जाता है ठीक है याद रखना है नेक्स कॉश्चन है आपसे कि अंजान इमेल अटेश्मेंट को हटा दिया जाता है क्योंकि इससे आप जेल जा सकते हैं यह गलत तौर तरीका है यह व्यक्ति को जखमी कर सकता है इसमें वाइरस हो सकता है जो आपके कम्पीटर को नुकसान कर सकता है आपसे सिंपल कोश्चन गयरादों से कंपीटर सुधारने वाला व्यक्ति एक व्यक्ति जो कम्पीटर को सुरक्षा बनाए रखता है या फिर एक व्यक्ति जो व्यक्ति का दलाव की दूस्त अरादों से computer सुरक्षा का पालन नहीं करता व्यक्ति जो computer के सुरक्षित परिचालनों के लिए उत्तरदाई होता है इन में से कोई नहीं तो hacker, hacker के बारे में आपको बताना है आप सभी लोग 21st century के हैं, आप सभी लोग पर्चित होंगे hacker सब्द से, hacker विसिकली वो होते हैं, जो आपके computer को नुक्सान पहुंचाते हैं ठीक है, इनका विल्कुल intention यह नहीं होता कि computer को सुधारने बाला कार तो first और third option तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, कभी कभी भी आपके जो hacker हैं, यह अपने व्यक्ति का दलाव के लिए आपके जो computer हैं, इन सभी को सुरक्षा परदान नहीं करते हैं इनको नुक्सान पहुंचाने का कार जो हैं, आपके hackers करते हैं ठीक है, तो आपका option 2 एकदम correct होगा, hacker के बारे में next question है आपसे, कि ग्यात software bug को repair करने के लिए इंटरनेट पर सामाने था बिना प्रभार के मिलेने वाला software है वर्जन, आपके patch, tutorial इन में से कोई नहीं बहुत ही जादा important question है आपसे, कि ग्यात software के bug को repair करने के लिए कभी आपके software में कोई bug आ जाता है, bug का मतलब है कोई अशुद्धी आ जाती है computer की भासा में असुद्धी को bug कहा जाता है, तो computer में जब आपकी software में bug आ जाता है तो उसको repair करने के लिए आपके internet पर सामनता बिना प्रभार के कुछ software आपको मिलते है तो उन software को क्या कहा जाता है, तो उन software को patch कहा जाता है, क्या कहा जाता है patch, ठीक है चलते हैं next question, तो question है आपसे कि यह virus floppy disk drive में रहकर floppy disk में आता है logic, bum script, boot sector virus या फिर trojan horse, ऐसे virus का नाम आपको बताना है जो आपकी floppy disk drive में रहकर floppy disk में आता है, तो उस virus का नाम है आपका boot sector virus very very important question again, next question है आपसे कि वह गोपनी कोड जो कुछ प्रोग्रामों में प्रिवेस प्रतिवंदित करता है कहलाता है, end record, access code, passport या फिर password, तो आप लोग समझ गया होंगे गोपनी का मतलब है secret, ठीक है, तो आपका जो password होता है, यह आपका एक गोपनी code होता है जो कुछ प्रोग्रामों प्रिवेस करने के लिए प्रतिवंद लगाता है, जैसे कि हम लोग अपनी phone में भी passport लगाते हैं, अपनी कोई भी gadget जो होता है, जैसे हमारा laptop है तो उसमें भी passport लगाते हैं, तो उसका use यह होता है, कि जो हैं हमारे प्रोग्रामों तक कोई और ना पहुच पाए और हमारी जो program है हमारी जो file से वो infect ना हो ठीक है next question है आपसे की computer virus है ऐसा virus जो मनस के स्वास्त को प्रभावत करें ऐसा virus जो swam की प्रतीलिपी बना सकें ऐसा program जो computer को नुक्सान नहीं पहुचाता यह आप रोग तो सभी पहली बात तो को बता दें कि includes था ओप्ट के फिर्फ और को पहुंचा तो आपका थादल अप्सें नहीं होगी बात वाइड की गुऔर सब्सक्राइब प्रोग्राम होता हैं होते हैं कि होते हैं के सफ्रेक्राइब फॉर्म होता है है Mais k kartac वाइरस हैं तो software program ही होते हैं तो यह ऐसे प्रोग्राम होते हैं जो स्वैम की प्रतिलीपी बना लेते हैं ठीक है option 2 एकदम correct होगा next question है आपसे computer के बारे में कि computer आकड़ों की भंडार करने के लिए सक्षम युकती है आकड़ों की computer क्या है तो आपको बता दें कि computer आकड़ों की भंडार करने के लिए एक सक्षम युकती है option 1 एकदम correct है आकड़ों की विशलेशनल करने के लिए सक्षमिक्ति है क्योंकि आपके चीज़ों को सीक्रेट भी रखते हैं इसलिए पूर्ण गोपिनियता बनाए रखने का कर आपके कंप्यूटर करते हैं और कभी-कभी वायरस द्वारा संक्रमेद भी हो जाते हैं इसलिए आपके चारों जो ऑप्षन दिये हैं यह बिल्कुल कर नेक्सक्षण ने आपसे c.a.d. संचिप्त नाम है वेरी वेरी इंपोर्टन vic. subscribe आपको ब्ताना है कॉमटूर्ण एडेट दिजाइन कंप्लेक्स एडेट दिजान कंप्यूटर एडेट डिजाइन वेरी एंपोर्टन कोस्षण सी अडी का पूरा नाम है के वीड़ी का पू सोधन और विशलेशन में सहायता करते हैं नेक्स कोशन ने आपसे कि कम्पीटर प्रोसेस द्वारा इन्फर्मेशन में परिवर्दन करता है डेटा को इन्पुट को प्रोसेसर को ये नंबर को पहले तो कशन ध्यान से समझें कि कम्पीटर प्रोसेस द्वारा इन्फर्मेशन म परिवर्दित करता है किसको परिवर्दित करता है information में आपसे यह पूछा गया है computer ने process की फिर उसमें information परिवर्दित किया तो किसको परिवर्दित किया होगा information में computer information में परिवर्दित करता है data को data जो होता है यह आपका जो है एक तरीके का unorganized होता है ठीक है यह कैसा होता है अन ओर्गेनाइज जो था है यह बिवस्तित फॉर्म में नहीं रहता है फिर computer इसी process करता है computer ने process किये process करने काम कौन करता है processor यानि कि CPU करते हैं फिर यहाँ पर आपको जो output मिलता है यानि कि आपको यहाँ पर organized data मिलेगा यह जो organized data है इसको ही हम सूचना कहते हैं ठीक है क्या क आपका सूचना बदलती है data में ठीक है आपको यह चीज याद रखने है यहाँ पर मैंने उल्टा बोल दिया है इसको आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा आपकी process हुई ठीक है process हुई और यहाँ पर आपकी सूचना में आपका जो है data change हुआ तो data change हुआ ना सूचना में किस organized data को organized data में बतला जाता है आपके computer द्वारा इतनी चीज आपको याद रखने माइन में fit बिटा नहीं है ठीक है तो आपके data को process करके information परिवर्तित किया जाता है next question है आपसे की computer निमलखित मैंसे कौन सा कारे नहीं करता है input controlling processing या फिर understanding तो आपके computer जो है input लेने का कारे करते हैं तो यह तीनों कार आपके computer करते हैं understanding का काम मनश्य का है computer का कता ही नहीं होता है next question है आपसे कि alphanumeric data में प्रियोग किया जाता है very very important question कि alphanumeric data में क्या यूज किया जाता है अंकों का चिन्हों का अक्षरों का या उप्रोक्त सभी का तो उप्रोक्त सभी का use आपकी alphan निम्रेक डेटा में किया जाता है next question है आपसे कि निमलखित मेंसे कौन सा computer का गुण नहीं है विविद्धिता गोपनियता बुद्धिहीन जल्दी निर्णाय लेने की छमता जैसे कि आप सभी को पता है कि computer million instruction आपके विदिन सेकेंड में पर्फॉर्म कर सकता है जैसे आपके super computer वागरा पर्फॉर्म कर सकते हैं इंस्ट्रक्शन आपके विदिन मिनिट में फोर्थ ऑप्शन तो सही होगा आपके जो computer है यह सीक्रेट भी रखते हैं चीज़ों को आपकी फाइलों को विविद्धिता भी नहीं होता बुद्धिन माना हो सकता है पर computer बुद्धिन नहीं होता ठीक है नेक्स्केश्ट और आप से की computer साक्ष्रता का अर्थ है वेरी वेरी इंपोर्टेंट आखिर जान लेना चाहिए कि computer साक्ष्रता का अर्थ क्या होता है कम्पीटर में विग्याता वनना जीन नहीं आईए जानते हैं ओप्शन क्या हैं कम्पीटर की कारे परणाली जानना कम्पीटर की कारे चमता की जानकारी रखना कम्पीटर की तुरोटी सुधारना या कम्पीटर प्रोग्राम लिखना तो कम्पीटर साक्षरता का अर्थ होता है आपकी computer की कार्य चंता की जानकारी रखना मतलब computer की वेशिक जानकारी रखना ही computer साक्षार्ट का अर्थ होता है computer साक्षर्टा दिवस-दो December या द रखना है आपको data processing का अर्थ होता है सूजना का mism bistillation उपयोगी के लिए सूजनाAh प्राप्त करना या डेटा का संग्रह या डेटा का भंडार तो डेटा प्रोसेसिंग का आर्थ होता है आपका उप्योगी के लिए सूजना प्राप्त करना क्या होता है उप्योग के लिए सूजना प्राप्त करना नेक्स कुश्चन है आपसे कि आपकी छोटी सिल्कॉन चिप जो हैं लगे रहते हैं इनको क्या कहते हैं CPU, integrated circuit, magnetic disc या इन में से कोई नहीं तो इनको हम integrated circuit कहा जाता है यह जो IC हैं यह आपके दो अर्दचालक पधार्थों से बनी होती है एक तो होता है आपका silicon क्या होता है आपका silicon और दूसरा होता है आपका germanium कौन सा होता है जर्मेनियम यह दो आपके जो हैं पधार्थ होते हैं अर्दचालक पधार्थ हैं यह आपके याद रखना है आपको silicon और जर्मेनियम इन तोनों के ही आपके बने होते हैं क्या integrated circuit किस ने किया था जैक के लिवी ने किया था मैं आपको बता चुकी हूं जैक के लिवी जी ने किया था ठीक है याद रखना है नेक्स कोशन है आपसे की निमलकित मेंसे कौन सबसे बड़ा सबसे तेज और सबसे महिंगी computer है notebook, super computer, apple computer या फिर laptop तो आपका सबसे बड़ा और सबसे तेज और सबसे महिंगी जो computer है वो है आपकी कौन सी super computer है ठीक है नेक्स कोशन है आपसे की electronic computer का अविस्कार किया बताना है कि electronic computer का विस्कार किस ने किया था ये question बहुत ही जादे important है electronic computer का विस्कार आपकी एटनास और किलफोर्ड वैरी जीना किया था ठीक है तो आज की questions यहीं तक थे यहां आपके 100 questions पूरे हो चुके हैं I hope आप सभी को ये series बहुत पसंद आई होगी यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज आप सभी से request है कि आप लोग वीडियो को लाइक करना शेर करना ना भूलिए अपने दोस्तों के था साती साथ चैनल को subscribe करना ना भू पाले जी ताकि और भी इसी तरीके की वीडियो आप तक आसानी से पहुंचते रहें and thank you so much इसी तरीके से बने रहे हैं नैंश्री क्लासेस पर